Hello friends, good morning, welcome to RY nursing classes. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ defencemechanism का थर्ड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में मैंने पढ़ाए थे defencemechanism के इंट्रोडक्शंस और कुछ defencemechanism भी मैंने कवर किए थे फर्स्ट पार्ट में, compensation, suppression, repression, substitution and aim inhibition, जिसको बोलते हैं सब्सटीट्यूशन को, सब्लिमेशन एंड प्रोजेक्शन। तो बहुत ही अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लो। और नेक्स्ट पार्ट में आ, मैंने पढ़ाया था सेकेंड पार्ट में displacement, rationalisation, intellectualisation, introjection, reaction formation. तो इतने defencemechanism मैंने पढ़ा पढ़ा लिया है और बहुत ही अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख लो फर्स्ट एंड सेकेंड पार्ट। आज मैं पढ़ाऊंगी regression, denial, undoing, splitting and isolation of affect, और बाकी के जो रिमेनिंग defencemechanism है वो नेक्स्ट पार्ट में पढ़ाऊंगी, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है और बोरिंग हो जाता है, इसलिए आपको इंटरेस्ट के साथ आपको समझ में भी आना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रिग्रेशन। रिग्रेशन मतलब क्या होता है? Childish behaviour. Childish behaviour means अगर मैं आपको एग्जांपल के तौर पे समझाऊं तो जैसे अर्ली स्टेज ऑफ मतलब कि चाइल्डिश बिहेवियर करने लगते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं तो एग्जाम्पल है जैसे कि आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी आप देखते होगे, अगर आप बहुत स्ट्रेस में होते हो या कोई कोई दूसरों किसी दूसरों को भी आपने देखा होगा कि कोई बहुत स्ट्रेस में होता है और या फिर उनके पेरेंट्स उनको डांटे होते हैं या किसी भी वजह से स्ट्रेस में होता है तो नेल बाइटिंग लोग करने लगते हैं या अपने ही सर के बाल खींचने लगते हैं या फिर किसी कुछ ऐसा ही एक्टिविटी करने लगते हैं जैसे लगता है कि हाँ चाइल्डिश बिहेवियर कर रहे हैं। या फिर ये भी आपने सुना होगा कि अगर कोई फीमेल वर्कर है, फीमेल एम्प्लॉय है और वो काम कर रही है या फिर लेट जाने की वजह से या किसी भी वजह से अगर उसके बॉस ने उसको डांटा है तो अक्सर फीमेल जो वर्कर होती हैं अक्सर फीमेल जो होती हैं वो रोने लगती हैं। तो ऐसा इसको बोलेंगे चाइल्डिश बिहेवियर करना। रिग्रेशन मतलब होता है कि अपने स्ट्रेस को कम करने के लिए या फिर कोई भी आपको स्ट्रेस होता है तो return in stage of development, early stage of development, तो to suppress the stressful situation. तो स्ट्रेस अगर आपको हो, हुआ है या किसी ने uh, किसी भी वजह से स्ट्रेस हुआ हो तो आप क्या करते हो, अक्सर आपने देखा भी होगा कि नेल बाइटिंग करना या फिर अपने ही सर का बाल खींचना या फिर क्राई करने लगना, तो ये आप आपने सुना ही होगा। तो रिग्रेशन इससे आपको समझ में आ गया होगा कि रिग्रेशन मतलब क्या होता है। मीन्स चाइल्डिश बिहेवियर करना, अपने स्ट्रेस को सप्रेस करने के लिए, कम करने के लिए, कोई भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में या तो नेल बाइटिंग करना या तो क्राई करने लगना या तो अपने ही सर का बाल खींचना या तो कोई अदर एक्टिविटी करना जो चाइल्डिश बिहेवियर के अंडर में आए। तो ये अक्सर सबके साथ होता है। अगर आप सोचोगे तो, अगर आप याद करो तो आपने भी कभी ऐसा किया होगा, सभी ऐसा करते हैं अक्सर, बहुत स्ट्रेस में होते हैं तो या तो क्राई करने लगते हैं। तो रिग्रेशन का मैंने दो तीन एग्जांपल दे दिया तो आपको समझ में आ गया होगा। रिग्रेशन मतलब चाइल्डिश बिहेवियर करना to suppress the stressful situation और इन स्ट्रेसफुल सिचुएशन। तो रिग्रेशन, अब नेक्स्ट चलते हैं डिनाइल। डिनाइल मतलब क्या होता है? रिफ्यूज़ द रियलिटी। डिनाइल मतलब होता है रिफ्यूज़ रियलिटी, मीन्स जो आपकी एक्चुअल में जो रियलिटी है जो आपको स्ट्रेस दे रही है वो अपने स्ट्रेस को कम करने के लिए आप उस रियलिटी को हटा दे रहे हो, मीन्स इग्नोर कर दे रहे हो, एकदम रिफ्यूज़ कर दे रहे हो। तो एक्चुअली वो रियलिटी है जो आपको स्ट्रेस दे रही है, लेकिन आप उसको रिफ्यूज़ कर दे रहे हो कोई आ, कोई भी दूसरा चीज़ उस जगह पे सोच करके। मीन्स एग्जांपल से मैं समझाऊं तो जैसे कि आपने टेस्ट कराया है, आपका आपके रिपोर्ट में क्या है कि या तो एचआईवी या फिर कोई भी कैंसर ऐसा कुछ आ गया है, तो आप क्या करते हो, आप विश्वास नहीं करते हो, नहीं ऐसा नहीं है, मेरा नहीं ऐसा हो सकता है, मतलब ऐसा आप सोच लेते हो, तुरंत सोचते हो। तो तुरंत अगर कोई या फिर ज़रूरी नहीं है यही, कोई भी ऐसा सिचुएशन है जो अनएक्सेप्टेबल हो और ऐसा आपके सामने आ जाए अचानक से, तो आप उस चीज़ को अचानक से एक्सेप्ट नहीं करते। कोई भी ऐसी चीज़ जो आपने कभी नहीं सोचा था वैसा आपके साथ हो गया है तो आप उसको तुरंत एक्सेप्ट कभी नहीं करते हो। ये सबके साथ होता है, मीन्स रियलिटी को आप रिफ्यूज़ करते हो। या फिर एक एग्जांपल भी और भी मैं समझाऊँ तो जैसे कि कोई पर्सन है जो अल्कोहलिज्म करता है, मीन्स ड्रिंक करता है, और कोई उसको देखता है ड्रिंक करता है तो उसके पेरेंट्स को बताता है कि आपका बच्चा बहुत ही बैड हैबिट्स करता है, ड्रिंक करता है, तो आप उनके पेरेंट्स, किसी भी पेरेंट्स को बुरा लगेगा। कोई भी पेरेंट्स है वो जानेंगे कि हमारा बेटा या हमा, हमारे बच्चे जो हैं वो ड्रिंक कर रहे हैं, बैड हैबिट्स पकड़ लिए हैं या फिर कुछ भी गलत हरकतें कर रहे हैं, तो उनको बुरा लगेगा, किसी भी पेरेंट्स को बुरा लगता है। तो वो क्या है कि वो क्या बोलेंगे कि नहीं नहीं मेरा बेटा ऐसा कर ही नहीं सकता है, ऐसा नहीं है, आपने किसी और को देखा होगा, ऐसा नहीं है, हमारा बच्चा ऐसा नहीं कर सकता है। मीन्स उनको वो चीज़ पे भरोसा ही नहीं होगा। वो कोई उनको बता रहा है तो थोड़ी देर के लिए वो उस चीज़ को मानने को तैयार ही नहीं होंगे, क्योंकि उस उससे उनको स्ट्रेस हो रहा है। तो मैंने आपको डिनाइल का दो एग्जांपल दिया, बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। डिनाइल मतलब मैं एक बार और एक्सप्लेन कर देती हूँ। डिनाइल मतलब होता है रिफ्यूज़ द रियलिटी. एक्चुअली में जो वो रियलिटी जो आपको स्ट्रेस पहुँचाती है उस रियलिटी को आप सप्रेस कर रहे हो ताकि आपको स्ट्रेस जो है, आपका स्ट्रेस जो है वो आ, कम हो सके। तो एचआईवी, जैसे कि एचआईवी का मैंने आपको एग्जांपल दिया, आपको आप टेस्ट कराते हो, ब्लड टेस्ट कराते हो, जैसे भी आप जाते हो आपका रिपोर्ट जो है निगेटिव आ जाता है, आ, या फिर कोई भी ऐसा चीज़ें जो आपने कभी एक्सेप्ट नहीं किया था वो चीज़ आपके साथ हो जाता है, तो वो चीज़ आप अचानक से नहीं मानते हो, मानने को तैयार ही नहीं होते हो, क्योंकि उससे आपको स्ट्रेस हो रहा है, आप तुरंत उसको नहीं मान सकते हो। और ये सबके साथ होता है कि अगर कोई भी ऐसी चीज़ें जो आपने कभी एक्सेप्ट नहीं की थी, जो आप बिल्कुल नहीं चाहते हो, वो आपके साथ अचानक से हो जाता है, तो आप उस चीज़ को थोड़ी देर के लिए तो बिल्कुल भी नहीं मानोगे, एकदम इग्नोर करोगे, रिफ्यूज़ करोगे, ताकि आपका स्ट्रेस उस समय के लिए, कुछ समय के लिए कम हो सके। तो उसको बोलते हैं डिनाइल।
तो डिनाइल आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट चलते हैं आ, क्या है अनडूइंग। अनडूइंग तो ये तो सभी करते हैं अनडूइंग defence mechanism. इसमें क्या होता है कि न्यूट्रलाइज करना प्रीवियसली अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर को by doing opposite action. Means कोई एक्सेप्टेबल मतलब कि एग्जांपल के तौर पे समझाऊं तो आप कहोगे कि ये तो सभी करते हैं, मतलब कि uh, जैसे कि uh, होता है ना, आपने सुना ही होगा कि uh, अचानक से, हाँ अचानक से आपकी गाड़ी से किसी कैट या डॉग का एक्सीडेंट हो जाता है, आपकी गाड़ी के सामने वो आ जाता है, वो उसका एक्सीडेंट उस डेथ हो जाता है। तो आप क्या करते हो कि अरे नहीं ये कैसे हो गया, आ, ये मुझे पाप लगेगा, कैसा आ, आ, मेरे मेरे गाड़ी से मुझसे एक कैट या डॉग का, बिल्ली या कुत्ते का एक्सीडेंट हो गया, उसका डेथ हो गया, मैं मैं क्या मे, मेरे से बहुत ही बड़ा पाप हो गया, अब मैं क्या करूँ। तो अक्सर जब ऐसा कुछ हो जाता है तो लोग क्या कहते हैं कि पांच ब्राह्मण को खिलाते हैं और आ, कुछ ऐसा करते हैं कि वो उनका आ, जो है वो पाप कम हो सके। या फिर ये भी आपने सुना होगा कि कोई भी लोग आ, कुछ भी लाइफ में होता है ना कि आ, कोई गलती हो गई होती है तो वो जाके गंग मतलब एक एग्जांपल है गंगा नहाना। अनडूइंग से आप समझ सकते हो गंगा नहाना, इससे तो आप एकदम समझ जाओगे। अनडूइंग मतलब होना होता है कि आ, आप कोई गलत काम कर दिए हो, उसकी भरपाई करने के लिए आप क्या करते हो, कुछ अच्छा कर देते हो ताकि वो मेरा पाप जो है वो कट सके, ग्रह कट सके। या फिर किसी आ, जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, आपकी गाड़ी से किसी बिल्ली का एक्सीडेंट हो जाता है तो आप क्या करते हो, पांच ब्राह्मण को खिलाते हो ताकि मेरा पा मैं मुझसे जो पाप हुआ है वो आ, कम हो सके। तो इस तरह का मीन्स अनडूइंग का एग्जाम्पल आप ऐसे बस याद रखना। अनडूइंग मतलब होता है गंगा नहाना। तो आप इसे आप आई होप आपको अनडूइंग समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट defence mechanism है स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग defence mechanism क्या होता है, consider the people either strongly bad और आइदर स्ट्रांगली और स्ट्रांगली गुड। मतलब कि अगर कोई एक कुछ इंसान होते हैं, आपने देखा होगा, नहीं भी देखा होगा तो मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। स्प्लिटिंग मतलब होता है कोई भी पर्सन होते हैं जो आ, मतलब कोई आ, सभी नहीं होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो इनकी हैबिट होती है किसी इंसान के बारे में बुरा कहेंगे तो एकदम उसको बुरा ही बना देंगे, या तो किसी को अच्छा कहेंगे तो एकदम अच्छा ही बोलेंगे। मीन्स स्ट्रांगली या तो बैड ही बोलेंगे, स्ट्रांगली या तो गुड ही बोलेंगे। तो स्प्लिटिंग मतलब यही होता है, ये बोलेंगे लोग, ये नहीं, ये नॉर्मल नहीं बोलेंगे कि नहीं वो ठीक है, नॉर्मल है, ठीक है, अच्छा है, ऐसा नहीं बोलेंगे। या फिर ये भी नहीं बोलेंगे नहीं वो बुरा इंसान है फिर भी चलो ठीक है चलता है, ये भी नहीं बोलेंगे। स्प्लिटिंग मतलब स्प्लिटिंग defence mechanism के अंडर वो पर्सन आते हैं जो किसी इंसान को बोलते हैं यार वो बहुत ही बेकार इंसान है, बहुत ही बुरा इंसान है, या तो ऐसा बोलेंगे, या तो बोलेंगे अरे वो बहुत ही बहुत ही अच्छा इंसान है। मीन्स इस तरह का वो कंसीडर करेंगे कि या तो स्ट्रांगली बैड ही बोलेंगे या तो स्ट्रांगली गुड ही बोलेंगे। Splitting defence mechanism I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं isolation of affect. Isolation of affect जो है वो कुछ मिलता जुलता है किससे, डिनाइल से। मीन्स आइसोलेशन ऑफ अफेक्ट क्या होता है कि अपने इमोशंस को इमोशंस को आइसोलेट करते हैं जो कि इस, जो कि स्ट्रेसफुल स्ट्रेस देती है। कुछ ऐसे इमोशंस जो आपको स्ट्रेस देती हैं उसको आप जो है वो एकदम इग्नोर करते हो या फिर उसको अपने इमोशंस को सपरेट सप्रेस कर देते हो खुद से। वो सिचुएशन जो आपको स्ट्रेस दे रही हैं उस चीज़ को खुद से एकदम अलग कर दे रहे हो। जैसे कि मान लो यही एग्जांपल मैं एचआईवी का ही देती हूँ। मान लो आपको एचआईवी हो गया है, आप घर पे आते हो बोलते हो कि अरे मुझे एचआईवी हो गया है, फिर आप उस चीज़ को न बिल्कुल अपने आप से एकदम, आप जान रहे हो आपकी रिपोर्ट में ये लिखा है, लेकिन आप उस चीज़ को एकदम इग्नोर कर रहे हो, हाँ मुझे एचआईवी हो गया, भूल जाते हो उस चीज़ को, बोलते हो चलो कहीं चलते हैं घूमने चलते हैं और या फिर आ, कहीं चलते हैं या फिर बैठ के टीवी देखने लगते हो। मीन्स उस चीज़ को आपका मन मानने को तैयार ही नहीं है, उस चीज़ को आप एकदम खुद से अलग कर दिए हो। आपको वो प्रॉब्लम है, आपको स्ट्रेस है, लेकिन उस स्ट्रेस को एकदम इग्नोर करके भूल करके आप कुछ और काम करने लग रहे हो। मीन्स जैसे आपको कोई भी डिजीज़ हो गया है, आप उस चीज़ को एकदम, क्योंकि वो वो आपको स्ट्रेस पहुंचा रहा है, तो आप उस चीज़ को एकदम इग्नोर कर दे रहे हो, हाँ मुझे एचआईवी या हाँ मुझे कुछ प्रॉब्लम है, उस चीज़ को आप एकदम भूल के हाँ चलो कहीं घूमने चलते हैं, चलो ये करते हैं वो करते हैं, या फिर टीवी देखने लगते हो, बच्चों के साथ खेलते हो। मीन्स ये आप उस चीज़ को एकदम भुला दिए हो अपने आप से, अपने इमोशंस को एकदम अलग कर दिए हो उस स्ट्रेसफुल सिचुएशन से, वो कहलाता है आइसोलेशन ऑफ अफेक्ट। नाम से ही आप समझ सकते हो, इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। आइसोलेशन ऑफ अफेक्ट मीन्स अपने इमोशंस को आइसोलेट कर दे रहे हो खुद से। तो आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा, regression, denial, undoing, splitting, defence mechanism and isolation of affect. तो इतना मैंने कवर किया। वीडियो बहुत लंबा हो जाता है तो बोरिंग लगने लगता है, तो इंटरेस्ट के साथ आपको आई होप समझ में आ गया होगा। तो आ, कुछ ना समझ में आया हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और अगर आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो आप जाके देख लो। और प्रीवियस भी मैंने बहुत सारे कम्युनिटी के मैंने मैक्सिमम टॉपिक पढ़ा रखे हैं और फंडामेंटल के बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जहाँ से क्वेश्चन बार बार रिपीट होते ही होते हैं, वो कंपलसरी है कि वहाँ वहाँ से टॉपिक आते ही आते हैं। तो अब जाके देख लो, अगर आपने नहीं देखा है तो बहुत ही अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है। बाकी के जो रिमेनिंग defencemechanism है वो आ, मैं नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊँगी। और कोई भी ऐसा टॉपिक जो आपको नहीं समझ में आता हो या फिर आप कुछ कोई अदर टॉपिक जो आप पढ़ना चाहते हो तो मैं वो टॉपिक पहले पढ़ा दूँगी, तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हो कि आपको ये टॉपिक पढ़ना है। वो टॉपिक मैं ज़रूर अच्छे से एक्सप्लेन करके पढ़ाऊँगी, ज़रूर पढ़ाऊँगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो, दूसरों को भी शेयर कर दिया करो ताकि दूसरों को भी बेनिफिट मिल सके। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, आप न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मैं जो भी न्यू टॉपिक लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच सके। Thank you very much, all the best.